गुड बॉर्णिंग स्टुडेंट यार इंटनेशनल स्कूल उनलाइ स्टुडी सिस्टम में आपका स्वागत है दिस इस मी फिरेंदर सेंग आज यू नो वी हाव कम्लिटेट चैप्टर नंबर थी मींदल एंड पावर रिसोर्स इस आशा करता हूँ कि आप पूरे से समझ गया हूँगे इस चैप्टर में किसी तरह की कोई प्राब्लम नहीं होगी कुछ बच्चों के कुछ डाउट्स मेरे पास में आते रहते हैं रेगलर में उनको एडरिस करता रहता हूँ तो यह तो था इस चैप्टर से रेलेटिट आपके जो क्वैरिस हैं और मैं चाहूँगा कि और आप सभी कुछ क्वैरिस यू कन सेंड यूर क्वैरिस और मैं वाट्साइप नंबर और इसके बाद में बेटा क्योंकि अभी हम तीन चैप्टर कम्प्लीट कर चुके हैं अब मैं चाहूँगा कि आप सभी इस चैप्टर के जो क्यूशन आंस्वर्स हैं तीनों चैप्टर के वो आप मेरे पास भेजेंगे और उसका क्या प्रॉसिस होगा किस तरह से वो भेजे जाएंगे आपने कितना अच्छे से किया है वो हम चेक करने वाले हैं तो आप अपना होमवर्क कम्प्लीट रखें यह तीसरा चैप्टर का कम्प्लीट होने के बाद में हम कुछ डेस फिक्स कर देंगे उस दिन रोल नमबर वाइस या नाम के साथ में आपका काम मेरे पास आएगा और मेरे कॉंटेक्ट नमबर में आप तक प्रोवाइड करा दूंगा कुछ स्टुडेंट के पास में अलड़ी है दोस्स कुडोंट नोट हैव आइम गॉइंग तो प्रोवाइड इट और आपका जो वच्छाइब गुरूप है उसमें मैं डाल देता हूँ मेरे कॉंटेक्ट और उसके बाद में फिर हम टेस्ट लेने का एक पॉसेस स्टारट करने वाले क्योंकि तीन चेप्टर होगे इसके बाद में हमें लगता है कि आप का जा-जो टेस्ट श्रीस स्टार्ट कर दी जानी चाहिए और जो ऑगता होगा और जो आपके क्यूंशन आंसुस जो हमने द तक आप regular करते रहे हैं पूरे question answer का revise करते रहे हैं कहीं भी किसी तरह का doubt है तो please share with me contact to me हम आपकी मदद करेंगे और आज जो आपके question answer है यह बहुत ही very short question answer से इसके बाद हम mcqs कराने वाले हैं और mcqs आपके complete हो जाएंगे फिर हम एक दिन आपका mcqs का test लेने वाले हैं फिर आपका जो short question answers and then फिर आपके long question answers तो इस तरह से एक process प्रक्रिया start करने वाले हैं तो be prepared mentally आज कोई वीडियो का हमको आवशकता नहीं लगती है क्योंकि exercise based है और यह questions answers sold question answers हैं इसे पहले आप assignment के आंदर से अपना mind apply करके questions के answer बना रहे थे और वो अब हम देखने वाले हैं कि इस तरह से आपने question answer तयार किये तो लेजिए इसी के साथ में आप अपना start कर सकते हैं जो assignment है आपका assignment number 21 और इसके question answers आप अपने fair notebook में लिख दीजिए ठीक है नमस्कार फिर मिलते हैं नए mcqs के साथ में इसी चैप्टर के mcqs के साथ आप से मुलाकात होगी तब तक के लिए नमस्कार stay home stay safe thank you प्रस्तर बेल इकन और यूट आप उन्यूव्ट अपना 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 अप्डका आप टेंग है